वित्नमंत्री स्रेमान अरून जेटली जी को उत्तम बजेट देने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ एक ऐसा बजेट है जो गरीब को ससक्त बनाएगा बुनियादी ढांचे को और मजबुत भी बनाएगा गती भी देगा हर किसी की उमीदों को अउसर देगा अर्थ तंत्र को एक नई ताकत देगा नई मजबुती देगा और विकास को बहुत तेजी देगा इस बजेट में हाईवे भी बनें आईवे भी बढ़ें डाल के दाम से लेकर डेटा की स्पीड तक रेलवे के मोडनाईजेशन से लेकर के सरल एकोनोमिक निर्मान करने की दिशा में सिक्षा से लेकर के स्वास्त तक उद्यमी से लेकर के उद्योग तक टेक्स्ट्राइल मैनिफेक्चरिंग से लेकर के टैक्स डिड़क्शन तक हर किसी के सपने को साकार करने का ठोस कदम इस बजेट में साफ साफ नजर आता है इस अइतियासिक बजेट के लिए वित्मिंत्री के साथ साथ उनकी पूरी टीम भी अभिनंदन के अधिकारी है ये बजेट देश के विकास के लिए पिछले धाई वर्स में जो कदम उठाए गए जो फैसले ले गिया है और भविश में और मजबुती के साथ आगे बढ़ने की इरादों के बीच ये एक बहुत महत्वकुर कड़ी है इस बजेट को मैं देख रहा हूँ एक अन्य महत्वकुर कड़म है कि रेलवे बेजेट को जनरल बेजेट में मर्ज कर दिया गया है इससे अब पूरे ट्रांस्पोर्ट सेक्टर उसको इंट्रिगेटेड प्लानिंग में मदद मिलेगी देश में परिवहन से जुड़ी आवशक्तों की पूर्ती में रेलवे अब अपना योगदान और बहतरीन तरीके से कर पाएगी ये बजेट, क्रिशिक शेत्र, ग्रामिन शेत्र, सामाजिक कल्यार, इंफरसेक्चर, इन सभी शेत्रों में एक विशेश ध्यान आकरसित करता है निवेश बढाने और रोजगार के नए अवसर पैदार करने की दुरुष्टी से सरकार की जो प्रतिवद्दता है वो इस बजेट में साफ साफ नजर आती है योजनाओं के लिए आवंटरन में भी बहुत बरोत्री की गई है सरकारी निवेश को मजबूती देने के लिए रोड और रेल सेक्टर के लिए भी आवंटरन में काफी भृद्दी की गई है सरकार का लक्ष 2022 तक हमारे देश के किसानों की आए दबल करने का इरादा है दो गुना करना है नीतिया एम योजनाय उसी प्रकार से ताइक की गई है बजेट में सबसे ज़्यादा जो इस बार भी किसान, गाउं, गरिप, दलीत, पीडीत, शोचीत उन पर केंजरीत किया है अग्रिकल्चर, एनिबल हासमंडरी, डेरी, फिशरीज, वाटरशेड डेवलोप्मेंट, स्वच्छ भारत मीशन, यह सारे छेत्र ऐसे हैं जो गाउं की आर्थिक स्थिती में बहुत बड़ाव भी लाएंगे और ग्रामिन जीवन जीने वाले लोगों के क्वालिटी ऑफ लाइफ में भी बहुत बड़ाव लाएंगे बजेट में रोजगार बढ़ाने पर भी भरपूर जोस दिया गया है नोकरी के लिए ने अवसर पैदा करने वाले सेक्टर, इलेक्टोनिक्स मैनिफेक्चरिंग, टेक्स्टाइन, उसको विशेस राची दी गई है अज संगडिक छेत्र में काम करने वाले लोगों को संगडिक छेत्र में लाने के लिए भी व्यापक प्रावधान किये गए हैं स्किल डवलप्मेंट, बजेट में काफी बढोत्री के गई हैं, ये हमारे देश के युगाओं को ध्यान में रख करके और जो डेमोग्राफिक डिवीडन है, इसका भरपूर फाइदा भारत को मिले उस पर ध्यान केंदित किया है मात्मा गांदी, नेशनल रूरल एंप्लोमेंट गैरेंटी स्कीम उसके लिए भी अब तक जितना हुआ है, किसी भी वर्ष में न हुआ हो, इतना रेकोर्ड अवंटन किया गया है बजेट में महिला कल्यान पर भी विशेश ध्यान दिया गया है बहलाओं और बच्चों से जूड़ी योजनाओं के लिए बजेट में वृद्धि की गई है स्वास्त और उच्चे सिख्षा के लिए भी बजेट में काफी बढ़ोत्री की गई है आर्थिक विकास में तेजी लाने और रोजगार के नए अवसर बनाने में हाउसिंग और कंस्रक्शन सेक्टर इसकी बहुत बड़ी भूमिका है ये बजेट ग्रामिर के साथ साथ शहरी इलाकों में भी हाउसिंग सेक्टर को मजबूती प्रदान करने वाला है रेलवे के बजेट में एक बात पर विशेस बल दिया है और वो है रेलवे सेप्टी फंड इस फंड के मदद से रेलवे सुरक्षा पर परियाप्त धन्रा से खर्च करने में मदद मिलेगी बजेट में रेलवे और रोड इंस्फार्स्रक्टर के कैपिटल एक्स्पेंडिचर में काफी बढ़ोत्री कर दी गई है डिजिटल इकडामी के लिए जो कॉम्प्रिहंसिव पैकेज दिया गया है उचसे टैक्स्टोरी की संभावनाएं कम होगी और अर्थ बवस्ता में काले धन के प्रभाव पर नियंत्रन संभव होगा डिजिटल इकडामी को एक मिशन के तौर पर शुरू किये जाने से आने वाले वर्ष में 2017-2018 में कि दो हजार पांसो करोड डिजिटल ट्रांजेक्शन के बड़े लक्ष को प्राप्त करने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी हमारे वित्तमत्नी जी ने कर प्रणाली में जो सुधार और संसोधन किये हैं उससे मद्यम बर्पो राहत मुलेगी उद्योगों के स्थापना होगी रोजगार के आउसर मिलेंगे बेद्भाव के अउसर खत्म होंगे और सबसे महत्पूर पहलो होगा है कि नीजी निवेश को पूच्छान मिलेगा बजेट में व्यक्तिकत इंकम टेस्ट कम करने की गोश्रांग देश के मद्यमबर को ज्यादा सफर्ष करती है बड़ी महत्पूर है दोस प्रतिशत से एकदम पांच प्रतिशत कर देना बड़ा सहस्पूर निड़ने है करिब करिब हिंदुस्तान के अधित्तम करदाताओं को इससे बहुत बड़ा लाब होने वाला है आपने देखावा का बजेट में काले धन और व्रस्ठाचार के खिलाब मेरी लड़ाई नेरंतर चल रही है पोलिटिकल फंडिंग की चर्चा हमारे देश में बहुत होती रही है राजलितिक दल हमेशा चर्चा के घेरे बे रहे हैं चुनाव के अंदर डोनेशन एकत्र करने की नई योजना भी वित्तमंत्री जीने देश के आशा आकांशा और काले धन की खिलाब के लड़ाई के अनुरूप आज प्रस्तूत किये हैं देश के छोटे और मद्यम उद्योग नोकरी के नए अवसर परदा करने के सबसे बड़े स्रूत है इन उद्योगों की पुरानी माँग रही है कि ग्लोबल कॉम्पेटिशन में वैस्विक स्तर पर मुकाबला करने में उनको कठिनाई आ रही है अगर इसके लिए टेस्ट कम किया जाएं तो हमारे लबूत्योग जो की करीब करीब 90 प्रतिशत से जाता है देश में और इसलिए सरकार ने छोटे छोटे उद्योगों को और उसमें परिभाशा में बढ़लाव करके उनके दाइरे को भी बढ़ाया है और पैस्ट को भी 30 प्रतिशत से घटा करके 25 प्रतिशत कर दिया है यानि देश के उद्योग जगत के 90 प्रतिशत से जादा लोग इसका ला निश्वास है कि देश के छोटे उद्योगों को ग्लोबली कॉंपुटेटिव बनने में बहुत बड़ी मदद करेगा यह बज़ेट के देश के विकास के लिए एक मजबूत कदम है इस बज़ेट से रोजगार के नए अवसर पहता होंगे संपून आथिक विकास में मदद मिलेगी किसानों की आमदनी बढ़ाने में यह पूरक होगा नागरिकों को उनकी क्वालिटी ओफ लाइफ को ध्यान में रखते हुए शिक्षा स्वास्त आवास यह सारी चीजों में अधि अच्छी सुविधाई की सर्भावना बढ़ेगी और बिना वित्तिय घाटा बढ़ाएं देश के मद्यमबर्ग के पास उसकी खरिच सकती बढ़ें उसके जेब में ज़्यादा पैसे आएं उद्धिशा में प्रयास है एक प्रकार से ये बज़ेट हमारा देश जो बदल रहा है उसको और अधिक तीजी से बदलने का प्रयास एक प्रकार से हमारे सप्नों से जुड़ा हुआ हमारे संकल्कों से जुड़ा हुआ ये बज़ेट एक प्रकार से हमारा फ्यूचर है हमारी नई पीडि का फ्यूचर है हमारे किसान का फ्यूचर है और जब मैं फ्यूचर कहता हूं तब उसका मेरा मन में एक मिनिंग है F से Farmers किसामों के लिए U से Under Privilege दलीद, पीडीद, सोशीद, वंचीद, महिला उनके लिए T से Transparency पारदर्शिता Technological Upgradation आदुनिक भारत बनाने का सपना U से Urban Regumination सहरी विकास के लिए और R से Rural Development ग्रामिन विकास के लिए और E से 9 जबानों के लिए Employment उद्योग साहसिकों के लिए Entrepreneurship Enhancement नई रोजगार को बढ़ावा देने के लिए 9 जबान उद्यवियों को बढ़ावा देने के लिए मैं इस budget के लिए इस future को पस्तूत करते हुए वित्यमंत्री जी को फिर से एक बार बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को उनके सपने साकार करने की दिशा में ये budget एक बहुत बड़ी सहाई व्यवस्ता है जो देश को आगे भी बढ़ाएगा विकास की नई हूँचाईयों को पार करेगा और देश में एक नया विश्वास का माहुल बनाने में ये budget बहुत ही उपकारख होगा ऐसा मेरा पूरा विश्वास है फिर एक बार वित्तमंत्री को वित्तमंत्राले को उनके पूरी टीम को रजय से बहुत बहुत बढ़ाई